नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अयोध्या के राम मंदिर में रामलला को विराजमान हुए 11 दिन हो गए हैं। अब तक 25 लाख श्रद्धालु रामलला के दर्शन कर चुके हैं। इसके अलावा औसतन हर दिन एक करोड़ रुपए चढ़ावा चढ़ाया जा रहा है। रामलला को अब तक करीब 10 करोड़ रुपए चढ़ावा आया है। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के मुताबिक पिछले 11 दिनों में दान पेटियों में करीब साढ़े छह करोड़ रुपए जमा हुए हैं और करीब साढ़े तीन करोड़ ऑनलाइन मिले हैं। इसमें पहले दिन मिला तीन करोड़ सत्रह लाख का चढ़ावा भी शामिल है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में 22 जनवरी को मुकेश अंबानी, पत्नी नीता अंबानी, बेटी ईशा और दामाद आनंद पीरामल के साथ पहुंचे थे। ट्रस्ट के सूत्रों के मुताबिक अंबानी ने दो करोड़ से अधिक की धनराशि दान दी। वहीं हीरा कारोबारी दिलीप कुमार ने 101 किलो सोने का दान किया। इसकी कीमत अड़सठ करोड़ रुपए आकी जा रही है। इस सोने से दरवाजे और त्रिशूल और डमरू बनाए गए हैं। पटना के महावीर मंदिर की ओर से राम मंदिर के लिए 10 करोड़ रुपए दान दिए गए हैं। महावीर मंदिर ने रामलला को सोने युक्त धनुष और बाण भी दान दिया है। इसी तरह सूरत के कारोबारी मुकेश पटेल ने भगवान राम की मूर्ति के लिए 11 करोड़ रुपए का स्वर्ण मुकुट उपहार में दिया है। यह कीमती पत्थरों से जुड़ा हुआ है। राम मंदिर निर्माण के दौरान ट्रस्ट की ओर से 2022 में 45 दिनों का निधि समर्पण अभियान चलाया गया था। उस वक्त देश के करीब 13 करोड़ परिवारों ने दान किया था। तब से लेकर अब तक साढ़े तीन हजार करोड़ रुपए का दान आ चुका है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।